अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्दी half teaspoon, black pepper powder half teaspoon, नमक हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, साबुत धनिया एक टीस्पून और अजवाइन हमने ले ली हाफ टी स्पून, कुटी मिर्च एक टीस्पून, एक टीस्पून चाट मसाला ले लिया, एक टीस्पून धनिया पाउडर ले लिया और एक टीस्पून हमने ले लिया साबुत ज़ीरा। ये हमने घर के मसाले ले लिए। पाँच से छः हमने इमली के बीज लेके उसका पल्प निकाल लिया हुआ था, बीज अलहदा कर दिए और पल्प अलहदा कर दिया हुआ है। अब हम एक बाउल में लहसुन अदरक का पेस्ट एक एक टेबल स्पून डाल देंगे, ये तमाम मसाले डाल देंगे, इमली का पल्प डाल देंगे और इसी इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो अब हम इसे मछली के पीस के ऊपर लगा देंगे। ये रोहू मछली हमने ली थी। बेसन में डालने के लिए सफ़ेद ज़ीरा, सूखा धनिया, थोड़ी सी हमने अजवाइन, थोड़ी सी कुटी मिर्च ले ली और अब हमने ये हस्बे ज़रूरत ले लिया बेसन और थोड़ा सा इसमें हमने डाल दिया मैदा और ये तमाम चीज़ें इसमें मिक्स कर देंगे। कुटी मिर्च, नमक और हल्दी, इन सब चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और घोल बना के तैयार करके रख लेना है। अब तेल हमने गर्म होने के लिए रख दिया हुआ था और इसमें हम मछली डाल देंगे खूब अच्छे से डुबो के। तो ये देखें, जब इसे थोड़ा सा सेटल हो जाए तो टर्न करेंगे, जहाँ से अगर थोड़ी सी कोटिंग उतरी हो आप उसे हल्का सा चम्मच के साथ दोबारा लगा सकते हैं। ये पीस थोड़ा सा सेट हो गया, थोड़ा सा पक गया। अब हम इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से तमाम पीस जो हैं हमने निकाल लेने हैं। यह हम बाज़ार की तरह की बेसन वाली फ़िश तैयार करने लगे हैं। इस स्टेज पर आप इसे निकाल के रख भी सकते हैं और जब मेहमान आएँ तो आप इसे दोबारा से फ्राई कर लें। तो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी आपकी तैयार हो जाएगी बेसन वाली फ़िश की। तो रेसिपी जितनी सिंपल होगी बनाने में उतनी आसान होगी और खाने में उतनी ही मज़ेदार होगी। तो सिंपल, आसान और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ मेरे साथ रहें। दो घंटे के बाद इसे हम फिर फ्राई कर रहे हैं। अब ये बहुत ही मज़ेदार और कुरकुरी सी हमारी फ़िश तैयार है। आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।